दोस्तों मेरे हाथ में है आज ये खजूर के डंफे और मैं आप लोगों को पहचान इन डंफों की कराना चाहता हूं कि आप लोग बेस्ट से बेस्ट मतलब अच्छी से अच्छी झाड़ू कैसे बना सकते हो और अच्छी से अच्छी झाड़ू बनाने के लिए आपको कैसे इन खजूर के डंफों को पहचानना है कि कौन सा खजूर का डंफा अच्छा है और कौन सा खजूर का डंफा ख़राब है, जिससे हमारी झाड़ू अच्छी नहीं बन सकती है। तो दोस्तों आज का वीडियोस उसी टॉपिक पे होने वाला है। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे एक न्यू वीडियोज़ में। दोस्तों आप लोग थंबनेल देखकर तो पहचान गए होंगे कि आज किस टॉपिक पे हमारी वीडियोज़ होने वाली है। तो दोस्तों उसी टॉपिक को लेकर के मैं आज वीडियोज़ बनाने वाला हूं। और दोस्तों मैं आ गया हूं जंगल में, देख सकते हो अभी जंगल में बैठा हूं और मैंने ये खजूर के डंफे को काट लिया है। दोस्तों आप लोगों का बहुत ही ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि आपने झाड़ू बनाना तो सिखा दिया, लेकिन आपने ये नहीं हमें बताया कि कौन से खजूर के डंफे की अच्छे से अच्छी झाड़ू बनती है और हम अच्छे बुरे खजूर के डंफे को कैसे पहचान सकते हैं कि कौन से खजूर के डंफे की अच्छी झाड़ू बनेगी और कौन सा खजूर का डंफा ख़राब है जिससे हमारी झाड़ू नहीं बन सकती है। तो दोस्तों हम लोग उसी के टॉपिक पे आज बात करने वाले हैं। तो प्लीज़ आप लोग वीडियोस को पूरा ध्यानपूर्वक देखिए और चलो दोस्तों वीडियोस को बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों वीडियोस हो गई है स्टार्ट। और दोस्तों आपको ये तो पता होगा कि एक झाड़ू बनाने के लिए हमें 4 खजूर के डंफों की आवश्यकता होती है। तो दोस्तों मैंने उन 4 डंफों को काट लिया है और दोस्तों उनमें से किसी न किसी डंफे को ख़राब काटा है दोस्तों मैंने, जो कि हम लोगों को दोस्तों काटते समय मिल ही जाते हैं ख़राब, तो उन्हीं की मैं आप लोगों को पहचान कराने वाला हूं। तो दोस्तों सबसे पहले हमारा एक ये डंफा हो गया, अभी मैं पहचान नहीं करा रहा हूँ, आपको गिना रहा हूँ 4। एक हो गया, दूसरा हो गया, ये हो गया दोस्तों तीसरा हमारा, ये रख दिया, और ये हो गया चौथा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं ख़राब वाले को छांट लेता हूँ, कौन कौन से ख़राब हैं, फिर आपको पहचान कराता हूँ। दोस्तों सबसे पहले मुझे ये लग रहा है ख़राब, तो इसे मैंने छांट लिया। और दोस्तों ये मुझे अच्छा लग रहा है, ये नहीं है ख़राब, इसी की झाड़ू बनती है। एक ये अलग रख दिया, ये साझा वाला है और ये ख़राब वाला है। एक दोस्तों ये मिल गया मुझे ख़राब, तो इसको मैंने रख लिया। एक दोस्तों ये है साझा वाला, मतलब अच्छा वाला, जो झाड़ू बनाई जाती है, जिसकी अच्छी झाड़ू, सुंदर से सुंदर झाड़ू बनती है। तो दोस्तों अब मैं सबसे पहले आप लोगों को अच्छे वाले डंफे की पहचान करा देता हूँ। इन ख़राब वाले को मैं यहाँ रख लेता हूँ, ये रख लिए ख़राब वाले को। दोस्तों अच्छे वाले डंफे की पहचान ये होती है कि दोस्तों आप लोग देख सकते हो, जितनी मतलब लंबी हमें झाड़ू बनानी होती है उतने लंबे ये डंफे को काट लेते हैं। तो फाइनली मैंने एक हाथ एक बीता का काट लिया है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक मैंने काट लिया है। तो दोस्तों अच्छे वाली खजूर के डंफे की पहचान यही है, जिससे हमको अच्छी खजूर के डंफे की झाड़ू बनानी है, बेहतरीन झाड़ू बनानी है। जैसी दोस्तों आप लोग झाड़ू बनाना चाहते हो वैसी झाड़ू बनाने लायक मैंने ये काटा है। दोस्तों देखिए सबसे पहले पहचान अपनी ये होती है कि ये जो है ना 1 2 ऐसे, ये बिल्कुल इतनी इतनी दूरी में होना चाहिए, ये ज़्यादा दूरी में नहीं होना चाहिए। इतनी सी ज़्यादा दूरी वाली आपको बिल्कुल नहीं लेनी है, मतलब मिनिमम दोस्तों आपको इतनी दूरी वाली खजूर के डंफे को लेनी है। इतनी से दूरी ये इनके पत्ते नहीं होनी चाहिए, इतने इतने में होना चाहिए। आप लोग पहचान कर लो, एक एक आंगुर में होना चाहिए, जो कि मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, तभी दोस्तों आपकी अच्छी झाड़ू बन पाएगी। एक पहचान तो ये हो गई, और दोस्तों दूसरी पहचान अपन की ये हो गई कि ये बिल्कुल लंबे होना चाहिए, ये ऐसे नहीं होना चाहिए। इतनी छोटी झाड़ू नहीं हमको लेनी है, इतनी छोटी शायद इसके पत्ते हैं तो आपको ये बिल्कुल भी नहीं झाड़ू लेनी है। दोस्तों शायद आपको इतनी छोटी भी मिलती है, इतनी छोटी भी मिलती है, तब भी नहीं आपको लेनी है। जितना लंबा ये इसका पत्ता होगा उतनी लंबी दोस्तों आपकी झाड़ू बनेगी और उतनी अच्छी झाड़ू आपकी बनेगी। हाँ दोस्तों मैं सही कह रहा हूँ। शायद यहाँ से अपन को छोटा वाला खजूर का डंफा का पत्ता है, शायद इतना है, इतना तो आपको बिल्कुल नहीं लेना, जबकि दोस्तों मैं ख़राब वाले डंफे में रखा हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले हमारी पहचान अच्छे वाले डंफे की हो गई ना, कि हम लोगों को ये इतनी इतनी दूर से लेनी है, इतने से चाहे इतनी लगी हो जाए लेकिन इतने से दूर नहीं होना चाहिए, एक आंगुर से दूर नहीं होना चाहिए। यदि एक आंगुर से दूर है तो अपन को वो नहीं लेनी है। तो दोस्तों ये तो अपन की हो गई। और ये मतलब इतने से छोटे नहीं होने चाहिए, इतने से छोटे नहीं होने चाहिए, इतने से बड़े कितने भी हो जाएं लेकिन छोटे नहीं होने चाहिए। दोस्तों अपन ने कर ली अच्छी वाली डंफे की पहचान जो अच्छी होती है, जिससे अच्छी झाड़ू बन सकती है। देख सकते हो कितने घने हैं ये, इतनी घने हमको चाहिए होता। अब दोस्तों हम बात करते हैं ख़राब वाले डंफे की। इनको अच्छे वाले डंफे को रख दिया, अब ख़राब वाले डंफे की बात करते हैं। ये आ गए दोस्तों ख़राब वाले डंफे। दोस्तों ख़राब वाले डंफे से होता ये है, शायद आपने ये डंफे ले लिए तो इनमें देखो, उनमें मैंने बताया था कितने घने हैं, इनमें देखो कितनी ज़्यादा दूर दूर है। एक तो ये सही है, यहाँ पर देखो कितनी 2-3 आंगुर तक का इसमें गैप है, इसमें कितना गैप है, तो ये नहीं भाई चलेगा। इसकी शायद अपन झाड़ू बनेंगे तो ये बिल्कुल नहीं चलेगा, बिल्कुल अच्छी हमारी झाड़ू आएगी नहीं। बिन भी लेंगे तो बनेगी नहीं, पहली बात में बन जाएगी तो अच्छी झाड़ू आएगी नहीं, ख़राब लगने लगेगी। और दोस्तों दूसरी बात यह है कि देखो इतने पतले इसके ये हैं, इतने पतले इसके पत्ते नहीं होना चाहिए, जबकि दोस्तों हमारी अच्छी वाली झाड़ू में कितने चकले पत्ते थे, तो इतने सकरे इसके पत्ते नहीं होना चाहिए। और इसके खैर कुछ कुछ पत्ते तो लंबे हैं, देख सकते हो लंबे भी हैं, लेकिन कुछ कुछ पत्ते कटे हैं, ये कटे हैं और कहाँ गए, ये कटे हैं। ऐसे ही दोस्तों इसमें है, इसको दिखाता हूँ मैं, ऐसे इसमें है, इसमें कितनी दूर है देख सकते हो आप लोग। ऐसे इसमें ये कटे, ये कटे, तो इनकी झाड़ू नहीं बनेगी। और दोस्तों मेन चीज़ जो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, मेन चीज़ ये है कि दोस्तों ये झाड़ू हमारी बराबर होनी चाहिए, जो कि दोस्तों मैंने अच्छी वाली डंफे की झाड़ू कर ली। देखिए झाड़ू हमको जब बनाना होता है तो इनको एक सम होना चाहिए, यहाँ से लेकर के और यहाँ एंड में देखिए ये मिल गए, दोनों बराबर होना चाहिए। जबकि ख़राब वाले डंफे की देखो झाड़ू कैसी है, ये यहाँ आ गया और ये यहाँ तक है। तो इतना सा लेकर हम क्या करेंगे, ये यहाँ समाप्त हो जाता है और ये यहाँ तक है, तो ऐसा नहीं चलेगा, ये हमको बिल्कुल भी नहीं लेनी है। और जब हम ऐसे अच्छे वाले डंफा ले लेते हैं तो इतने से अपन को छील लेना है। मैं आपको बताता हूँ, इतने से छील लेना है। यहाँ से लेकर के ऐसे नाप सकते हो, 4 4 दूनी 8, इतनी छीलना है। यहाँ से लेकर के ऐसे पत्ते आपको छील लेना है। दोस्तों मैं हाथ में फ़ोन पकड़े हूँ तो दिक्कत जा रही, ऐसे हमको छील लेना है। और दोस्तों सभी के बराबर छीलना और फिर इसको रख करके ऐसे इसके बराबर से इसके भी छील लेना है। ये छील लिया और ये छील लिया।
दोस्तों अब मैंने इनको ऐसे छील लिया है और मतलब इसी तरह और दो लेकर के आप लोग झाड़ू को बना सकते हो। झाड़ू बनाने में 4 लगते हैं ये डंपे, तो 2 और काट सकते हो, मतलब चारों एक सम काट सकते हो, फिर झाड़ू को बना सकते हो। और दोस्तों यदि आपको पता करनी है कि झाड़ू कैसे बनाई जाती है तो दोस्तों मैंने बहुत ही बारीकी से आप लोगों को झाड़ू बनाना सिखाया है, तो उस वीडियोस का लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से जा कर के वीडियोस मेरी देख सकते हो और आप लोग बहुत ही आराम से झाड़ू बना सकते हो। तो दोस्तों आज का वीडियोस यही था और उम्मीद करता हूँ आप सभी को मेरा वीडियोस पसंद आया होगा। पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी मेहनत का आप लोग थोड़ा सा प्यार दे दो और मुझे थोड़ा सा सपोर्ट कर दो प्लीज़। दोस्तों मैं आप लोगों को कंटेंट दे रहा हूँ, जो आपकी डिमांड है वही कंटेंट दे रहा हूँ, तो प्लीज़ आप लोगों को मेरा वीडियोस पसंद आया हो तो वीडियोस को लाइक और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों मिलते अपने फिर से एक नए वीडियोस में, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय।